Welcome back to my channel Mumma Baby. Hope you guys are fine. आज की video में मैं नाइन ऐसी baby medicines के बारे में बताऊंगी जो कि रिकमेंडेड होती है हमारे डॉक्टर्स के एंड से हमारे बेबी के बर्थ के बाद से। video शुरू करने से पहले अगर आप हमारी सारी वीडियोस देखते हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि Mumma Baby India's number one free parenting channel इतनी सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आपके लिए आता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है। एक और इम्पॉर्टेंट नोट आपको बता दूं कि इस video में मैं जो भी मेडिसिन्स आपको बताऊंगी या जो भी जानकारी दूंगी वो बेस्ड ऑन पर्सनल एक्सपीरियंस है। हो सकता है आपके डॉक्टर इससे सिमिलर कोई मेडिसिन या फिर कोई अलग मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब करें आपके बच्चों के लिए उनके हेल्थ के अकॉर्डिंग, तो आप अपने बच्चों को मेडिसिन अपनी डॉक्टर की एडवाइस के बाद ही दें। video शुरू करते हैं। तो सबसे पहली मेडिसिन जो डॉक्टर हमें रिकमेंड करते हैं बेबी बर्थ के बाद वो है नेज़ो क्लियर सलाइन ड्रॉप। ये बहुत अच्छी रहती है, इजी टू यूज़ है, बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट है। Almost hundred percent parents I think इसे यूज़ करते हैं। इसे यूज़ करना बहुत सिंपल है, जस्ट इसकी लिड को ओपन करना है और एक एक ड्रॉप्स बच्चे की दोनों नोज़ में डाल देनी है और बच्चा इसके वजह से बहुत ज़्यादा रिलीफ फील करता है। इसका यूज़ होता है जब बच्चे को कोल्ड एंड कफ हो, बच्चे की नोज़ ब्लॉक हो या फिर बच्चे की नोज़ में म्यूकस जमा हो और हमें बच्चे की नोज़ क्लीन करनी हो, तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहती है उन केसेस में। और क्योंकि ये बहुत ही नेचुरल है, ये जस्ट पानी और सॉल्ट से ही बना है, तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, तो हम इसे आसानी से अपने बच्चे के लिए यूज़ कर सकते हैं। इवन इसकी कोई लिमिट भी नहीं है कि हम इसे एक दिन में एक या दो बार ही यूज़ करना है, हम इसे जितनी मर्ज़ी चाहे बार यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत अच्छी रहती हैं एंड ये मैंने अंश के बर्थ से यूज़ की थी और अभी तक मेरे लिए बहुत हेल्पफुल रही है। अंश फिफ्टीन मंथ्स कंप्लीटेड हो गया, बट अभी भी कभी उसकी नोज़ ब्लॉक हो जाती है या उसे कोल्ड एंड कफ हो जाता है या फिर कभी अगर मुझे उसकी नोज़ क्लीन करनी होती है तो मैं इस ड्रॉप का यूज़ करती हूँ। बहुत अच्छी ड्रॉप है एंड सभी डॉक्टर से रिकमेंड करते हैं। सेकेंड मेडिसिन आती है टोबा आइस ड्रॉप। टोबा आइस ड्रॉप्स भी बहुत हेल्पफुल रहती है बच्चों के बर्थ से ही। कई बार बच्चों की आइज़ में कचरा चला जाता है या बच्चों की आइज़ में आई इन्फेक्शन हो जाता है, बच्चों की आइज़ रेड हो जाती हैं, बच्चों की आइज़ से पानी आने लगता है ब्लॉक टेयर डक्ट के कारण, तो उस टाइम पे हम बच्चों के लिए ये वाली ड्रॉप्स यूज़ करते हैं और एक एक ड्रॉप बस बच्चे की आइज़ में डाल देनी है और बच्चे की आइज़ एकदम साफ़ हो जाती है। और इसे हम एक दिन में दो बार ही यूज़ कर सकते हैं। बाय the way, बच्चों में ब्लॉक टेयर डक्ट पर एक डिटेल वीडियो बनाकर मैंने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आपको ऊपर आई बटन से उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। और बच्चों में gas and cold and cough की प्रॉब्लम पर भी मैंने एक डिटेल वीडियो कर रखी है, तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देखें, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को देख लीजिए या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अगेन उसकी लिंक डाल दूँगी। तीसरी मेडिसिन है कॉलीमैक्स ड्रॉप्स। कॉलीमैक्स ड्रॉप्स बच्चों की गैस की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए होती है। जनरली बच्चों में टमी एक या गैस की प्रॉब्लम होती है तो हम उसे होम रेमेडी से ही दूर करते हैं, जैसे कि हींग का पेस्ट लगा लिया, बच्चे की टमी पे एक अच्छी मसाज दे दी या फिर बच्चे को टमी टाइम दे दिया। तो इन तीनों होम रेमेडीज़ से हम बच्चे की गैस रिलीव कर देते हैं। बच्चों की गैस कैसे रिलीव करनी हो उसके लिए भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आई बटन पर लिंक दिख रही होगी, उस पर क्लिक करके फटाफट से उस वीडियो को देखिए, काफ़ी हेल्प करेगी वो वीडियो आपकी। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी मैं उस वीडियो की लिंक ज़रूर डालूंगी। अगर उन होम रेमेडीज़ से भी आपके बच्चे की गैस की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो लास्ट मेडिकेशन का जो ऑप्शन रहता है वो है कॉलीमैक्स ड्रॉप्स। कॉलीमैक्स ड्रॉप्स काफ़ी हेल्प करती है बच्चों को गैस की प्रॉब्लम से रिलीव करने में, तो ये ड्रॉप आपको देनी है, बट ये बच्चे की एज के अकॉर्डिंग एकदम डिफरेंट होती है, तो इसकी जो क्वांटिटी है वो आपके डॉक्टर के रिकमेंडेशन पे ही डिपेंड करती है। तो नेक्स्ट मेडिसिन जो है वो है बच्चों की पैरासीटामोल। अब बच्चों को भी बड़ों की तरह बुखार, फ्लू वगैरह हो जाता है, उस टाइम पे हमें भी बच्चों को पैरासीटामोल देनी पड़ती है। तो बच्चों की ये कैलपोल पैरासीटामोल आती है जो बच्चों के लिए हेल्प करती है, जैसा कि हमें हेल्प करती है पैरासीटामोल फीवर के टाइम पे, तो ये आप बच्चे को दे सकते हैं। अगेन ये भी बच्चों की एज के अकॉर्डिंग डिपेंड करती है, तो आप अपने डॉक्टर की रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग ही दे सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है पेरिनॉर्म। कई बार क्या होता है बच्चों में वॉमिटिंग का प्रॉब्लम हो जाता है और वॉमिटिंग का तो कोई होम रेमेडी है ही नहीं है, बच्चा बार बार वॉमिट कर रहा है या स्पिटअप बहुत ज़्यादा कर रहा है, तो आप क्या करेंगे उस केस में मेडिकेशन की हमें हेल्प लेनी पड़ती है, तो उस केस में हम बच्चे को पेरिनॉर्म दे देते हैं। पेरिनॉर्म काफ़ी हेल्प करता है, इवन इमीडिएट हेल्प करता है बच्चे की वॉमिटिंग को ठीक करने में। तो ये बहुत अच्छी सिरप है बच्चों के लिए। ये आप अपने डॉक्टर के रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग ही बच्चे को दे सकते हैं कि कितनी क्वांटिटी में देना है। नेक्स्ट जो मेडिसिन आती है वो है एक लोशन, वो है लैक्टोकैलेमाइन लोशन। ये लैक्टोकैलेमाइन लोशन ने मुझे बहुत हेल्प किया। ये लोशन जनरली बच्चों की ईचिंग की प्रॉब्लम को या फिर बच्चों को कई बार मॉस्किटो बाइट हो जाती है और बच्चे उसको खुजली करके बहुत ख़राब कर देते हैं, उन सबको ठीक करने में हेल्प करती है। इवन अगर बच्चों को कभी छोटी मोटी चोट लग जाती है तो उस पर भी आप ये लगा सकते हैं, ये जल्दी से उसको रिकवर कर देती है, ठीक कर देती है। तो ये लैक्टोकैलेमाइन लोशन है, बस आपको इसको थोड़ी सी थिक क्वांटिटी में लगाना है बच्चे के उस एरिया में और बच्चे का वो एरिया एक से दो दिन में अच्छे से रिकवर हो जाता है। तो ये आप कभी भी किसी भी एज के बच्चों में यूज़ कर सकते हैं, यानी ज़ीरो से लेके आप अपने दस साल तक के बच्चे पे ये यूज़ कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा लोशन है, इसे आप दिन में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेरी ड्रॉप आ रही है वो रिकमेंडेड है सिक्स मंथ से बड़े एज ग्रुप के बच्चों के लिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि बच्चे सिक्स मंथ में एंटर कर जाते हैं और क्योंकि सिक्स मंथ से पहले बच्चों को जो आयरन है वो बच्चों में ही स्टोर होता है, उससे मिल जाता है और थोड़ी बहुत जो रिक्वायरमेंट होती है वो ब्रेस्ट फीड या फार्मूला मिल्क से फुलफिल हो जाती है। बट सिक्स मंथ के बाद बच्चों की आयरन की जो रिक्वायरमेंट है काफ़ी बढ़ जाती है। तो बच्चों को उस टाइम पे आयरन कहाँ से मिलेगा? अगर हम बच्चों को एक अच्छा खासा आयरन रिच फूड दे रहे हैं तब तो ठीक है, बट अगर हम वो नहीं दे पा रहे हैं तो कई बार बच्चों में आयरन की कमी से एनीमिया की प्रॉब्लम हो जाती है। तो उसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए डॉक्टर्स हमें एक सिरप सजेस्ट करते हैं जब बच्चा सिक्स मंथ कंप्लीट करता है। ये है आपकी टोनोफ्रॉन ड्रॉप्स। ये डॉक्टर हमें सिक्स मंथ के बाद बच्चों को देने की एडवाइस करते हैं और एज के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा होती हैं ये। बट लकीली मेरे केस में मुझे अंश को ये देने की ज़रूरत नहीं पड़ी। आ, मुझे भी डॉक्टर ने ये रिकमेंड की थी, मैंने ये परचेज़ भी की, बट मैंने अंश को इतने अच्छे आयरन रिच फूड दिए कि अंश में आयरन की डेफिशिएंसी कभी हुई ही नहीं। मुझे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक में काफ़ी मॉम्स के मैसेजेस आ रहे थे कि बच्चों को हमें कौन से ऐसे फूड देने चाहिए जो आयरन रिच हो और बच्चों को हमें आयरन की टैबलेट या सिरप देने की ज़रूरत ना पड़े। तो इस टॉपिक पर भी मैं अपकमिंग डेज़ में एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगी क्योंकि मोस्ट रिक्वायर्ड क्वेश्चन है ये फ्रॉम ऑल मदर साइड, तो मैं इसे ज़रूर पूरा करूँगी। बट फ़िलहाल ये जो ड्रॉप्स हैं, अगर आपको लग रहा है आपके बच्चे में डेफिशिएंसी हो सकती है, होने के चांसेस हैं, तो ये ड्रॉप्स आपके डॉक्टर अगर सजेस्ट करें तो आप सिक्स मंथ के बाद बच्चों को दे सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप बच्चों को आयरन रिच फूड दें तो वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। इसके अलावा जो फाइनल मेडिसिन है हमारे पास वो है विटामिन डी थ्री ड्रॉप्स। क्या होता है, बच्चों को जो विटामिन डी थ्री की रिक्वायरमेंट होती है वो बच्चों की सनलाइट से एंड ब्रेस्ट फीड से या फार्मूला फीड जो बच्चा ले रहा होता है उससे फुलफिल हो जाती है। बट उनसे जो रिक्वायरमेंट फुलफिल हो रही होती है विटामिन डी थ्री की, वो इतनी ज़्यादा सफिशिएंट नहीं होती कि बच्चे की रिक्वायरमेंट को अच्छे से पूरा करे। और विटामिन डी थ्री की कमी से बच्चों में कई बार बोन से रिलेट बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। इसीलिए विटामिन डी थ्री की डेफिशिएंसी को कम करने के लिए, बच्चों में उसकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए डॉक्टर हमें बच्चों के बर्थ से ही विटामिन डी थ्री की सिरप सजेस्ट करते हैं और वो हमें चार से पाँच ड्रॉप या एम एल के अकॉर्डिंग अगर आपके डॉक्टर सजेस्ट करते हैं तो उस अकॉर्डिंग बच्चों को डेली बेसिस पे देनी चाहिए। वो बॉटल ख़त्म हो चुकी है, वो मैंने फेंक दी क्योंकि बच्चों को हम वन ईयर के बाद विटामिन डी थ्री ड्रॉप्स नहीं देते हैं, सिर्फ वन ईयर तक ही सजेस्टेड होती है। वो मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, but doctors vitamin D three drops भी हमें सजेस्ट करते हैं बच्चों के बर्थ के बाद से। लास्ट एक मेडिसिन का है वो रह गई है और वो है हमारा Baby Vicks. Baby Vicks generally doctors prescribe नहीं करते हैं, इसे नहीं लगाने की एडवाइस देते हैं। बट कई बार ऐसा हो जाता है कि बच्चों की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होती होम रेमेडीज़ से, तो उस टाइम पे हमारे पास जो लास्ट ऑप्शन बचता है वो होता है मेडिकेशन। हमें बच्चे को मेडिसिन देनी पड़ती है। और अगर आप केमिस्ट से भी पूछेंगे तो वो लोग भी हमें बच्चों को दो साल के बाद ही से लगाने की एडवाइस देते हैं। और ये राइट भी है, अगर आप कहीं भी एज़ पर स्टडी जाएंगे या इसके बारे में रीड आउट करेंगे तो दो साल के बाद ही हमें बच्चे को ये लगाना चाहिए। बट मेरे केस में जब अंश ने वन ईयर कंप्लीट किया तो मैंने इसके बारे में काफ़ी डिटेल में पढ़ा और एक साल के बाद मैंने अंश पे ही अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया। इसे मैं डायरेक्ट अंश की बॉडी पे अप्लाई नहीं करती थी, मैं अंश के कपड़ों पे इसे लगाती थी, इसकी जो स्मेल है वो डायरेक्ट अंश तक ना पहुँचे और अंश की बॉडी पर भी ये कहीं पे ना लगे। तो ऐसा आप कर सकते हैं। अगर आपके बच्चा एक साल से बड़ा है और कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम हो रहा है तो आप बच्चों के कपड़ों पे बैक साइड पे थोड़ा सा चेस्ट पे हल्का सा बहुत माइल्ड क्वांटिटी में इसे लगा सकते हैं और ये काफ़ी यूज़फुल रहता है। मेरे केस में अंश को काफ़ी हेल्प मिली कोल्ड एंड कफ में से, जब अंश के चेस्ट में काफ़ी कफ जम जाता था और होम रेमेडी हेल्प नहीं करती थी और मैं नहीं चाहती थी उस टाइम पे मैं अंश को मेडिकेशन पे रखूं, तो मैं अंश को स्टीम दिलाकर और बेबी रब लगाकर उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देती थी। तो ये मेरे लिए तो बहुत हेल्पफुल रही है। अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो ट्राई कीजिए, पर अगेन सजेस्ट करूँगी कोई भी डॉक्टर इसके लिए आपको एडवाइस नहीं करेंगे दो साल से पहले। तो यही टोटल नाइन मेडिसिन्स हैं, नाइन baby medicines हैं जो हमें डॉक्टर रिकमेंड करते हैं बेबी बर्थ के बाद से हमें बच्चों को देनी चाहिए। और इनके अपने कुछ जेन्युइन फैक्ट या रीजंस होते हैं बच्चों को देने के जो कि राइट हैं। मैं किसी भी video में बच्चों को मेडिकेशन देने की एडवाइस नहीं करती हूँ। इवन मैं सजेस्ट करती हूँ कि बच्चों को मेडिसिन से जितना दूर रखा जाए उतना बच्चों के लिए अच्छा है, क्योंकि बच्चों के जो ग्रोथ का टाइम है उस टाइम पे हम बच्चों को मेडिसिन्स कम से कम दें उतना अच्छा, और बच्चों की जो प्रॉब्लम्स हैं उन्हें हम नेचुरल तरीक़ों से या होम रेमेडीज से ही ठीक करें। तो मैंने आपको ये जो नाइन baby medicines अभी बताई हैं ये ऑलमोस्ट हमें यूज़ में आती है बेबी बर्थ के बाद से, क्योंकि बच्चे की प्रॉब्लम्स होम रेमेडी से ठीक नहीं हो रही हैं और ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये इन मेडिसिन से रिलेटेड बच्चों में आती है बर्थ के बाद, तो हमें ये वाली मेडिसिन बच्चों को देनी पड़ती है। मैं अगेन रिक्वेस्ट करूँगी वीडियो एंड करने से पहले कि ये मेडिसिन्स मेरे डॉक्टर ने मुझे रिकमेंड की हैं अंश के लिए, ये बेस्ड ऑन पर्सनल एक्सपीरियंस मैंने आपको ये मेडिसिन्स बताई हैं। हो सकता है आपके डॉक्टर इससे सिमिलर कोई मेडिसिन या फिर कोई अलग मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब करें आपके बच्चों की हेल्थ के अकॉर्डिंग, तो आप अपने डॉक्टर से एडवाइस लिए बिना कभी भी अपने बच्चे को कोई भी मेडिसिन बिल्कुल मत दीजिए, इससे बच्चे की हेल्थ पे बैड इफेक्ट पड़ सकता है। हाँ, नेजोसलाइन ड्रॉप ज़रूर बच्चे को दे सकते हैं। वीडियो एंड करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए, ताकि सभी मॉम्स की जो न्यू मॉम्स हैं या मदरहुड के ब्यूटीफुल फेस का सामना करने जा रही हैं, मेरी वीडियोस में बताई गई सारी इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन के थ्रू उनकी हेल्प हो सके तो इस वीडियो को शेयर कीजिए सोशल साइट में, रिलेटिव्स में, ताकि सब तक ये वीडियो स्प्रेड हो सके। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.